हेलो दोस्तों, आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं Renault Kiger RXZ AMT variant, जिसकी ऑन रोड प्राइस 8.64 लैक्स है, जो कि वन लीटर पेट्रोल इंजन में मिलता है विद थ्री सिलेंडर्स, जो कि 72 bhp के आसपास पावर जनरेट करता है। अब कार के हेडलैम्प्स की बात करते हैं तो हेडलैम्प्स में हमें pure vision tri octa LED headlamps मिलती हैं विद रिफ्लेक्टर्स। ऊपर मिलते, मिलते हैं LED DRLs with turn over indicators. बीच में मिलता है हमें रेनॉल्ट का brand logo with double chrome stripe front grille. ये कार क्रॉसओवर एसयूवी सेगमेंट की कार है, जो कि रेनो के चेन्नई वाले प्लांट में मैन्युफैक्चर की जाती है। ये ice clue cool white colour है कार का। अब बात करते हैं कार के अलॉयज़ की। अलॉयज़ में हमें सिल्वर एंड ब्लैक कलर मिलता है, जो कि कार के कलर को पूरा कॉम्प्लीमेंट करता है with pro tyre profile 195 60 R sixteen. अब बात करते हैं कार की रियर व्यू की। तो कार का रियर व्यू काफ़ी बल्कि एंड कर्व्ड में लगता है, जो कि कार को यूरोपियन टच देता है। ये tail lamps with E R badging, जो कि डिनोट करता है कि कार AMT variant है विदाउट टॉर्क कन्वर्टर। नीचे स्किड प्लेट्स मिलती है, रेनो की बैचिंग। ये कार इंडिया में निसान मैग्नाइट और टाटा पंच के साथ कॉम्पीट करती है। ऊपर मिलते हैं हमें रूफ रेल्स इस वेरिएंट में, जो कि सिल्वर कलर के हैं। ORVM में टर्न ओवर इंडिकेटर्स मिलते हैं। RXZ की बैचिंग। ये कार का एक्सटीरियर से 360 व्यू था पूरा। अब देखते हैं हमें इंटीरियर में क्या फर्स्ट लुक दिखता है डोर को ओपन करने के बाद। ऐसा कुछ फर्स्ट लुक आता है कार का ड्राइवर साइड के डोर को ओपन करने के बाद। काफ़ी स्पेस मिलती है ड्राइवर को कंफर्टेबली अंदर जाने के लिए और एग्जिट करने के लिए। राइट में देखते हैं हमें फोर विंडो कंट्रोल्स मिलते हैं with double tone interiors, bottle रखने के लिए स्पेस। सीट काफ़ी कंफर्टेबल फील करती हैं। अब स्टीयरिंग की बात करते हैं तो स्टीयरिंग के बीचों बीच मिलता है हमें Renault brand logo with control buttons, जिसके थ्रू आप अपना स्टीरियो और MID control कर सकते हैं, कॉल डिक्लाइन कर सकते हैं, कॉल आंसर कर सकते हैं। सराउंडिंग में मिलता है हमें पूरा ब्लैक क्रोम, जो कि कंट्रोल्स के सराउंडिंग जाता है।
स्टीयरिंग का टच भी काफ़ी सॉफ्ट है। अब बात करते हैं एमआईडी की। एमआईडी पूरी डिजिटल मिलती है। राइट साइड में हमें फ्यूल टैंक की इंफॉर्मेशन, लेफ्ट में हमें इंजन टेम्परेचर की इंफॉर्मेशन, स्टार्ट स्टॉप बटन मिलता है इस वेरिएंट में। एसी वेंट्स, 20 सेंटीमीटर स्टीरियो मिलता है, टच स्क्रीन जिसमें auto car play, Android connectivity inbuilt है। डुअल टोन इंटीरियर मिलता है आपको। ये नॉब्स हैं जिसके थ्रू आप अपना ब्लोअर, एसी ऑन बटन। इस वेरिएंट में आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट चेंज फीचर मिलता है, जो इस कार का one of the coolest feature है। नीचे स्पेस मिलती है आपको फ़ोन रखने की, वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन नहीं मिलता। ये नॉब मोड शिफ्टर जिसके थ्रू आप अपने नॉर्मल मोड, इको मोड और स्पोर्ट्स मोड पर शिफ्ट कर सकते हैं। हैंड ब्रेक, दो कंपार्टमेंट मिलते हैं जिसके अंदर एसी एयर इनफ्लो मिलता है जो कंपार्टमेंट को कूल रखता है और आप एज अ फ्रिज यूज़ कर सकते हो। हैंडरेस्ट के अंदर भी स्पेस काफ़ी मिलता है जिसके अंदर भी एसी एयर इनफ्लो है। आप को ड्राइवर के फ्रंट के ग्लो बॉक्स की बात करते हैं, दो ग्लो बॉक्स मिलते हैं। अपर वाले में भी काफ़ी स्पेस मिलता है। नीचे देखते हैं, यहाँ पर आप अपनी कुछ डायरीज और फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। लेफ़्ट में हमें ग्रैबर मिलता है, को ड्राइवर साइड मिरर मिलता है, कंपार्टमेंट के लिए लाइट जिसको आप डोर पे सेट कर सकते हैं। इस तरफ मिरर नहीं मिलता। ऐसा कुछ लगता है को ड्राइवर साइड। अब देखते हैं या O R V M control जिसके थ्रू आप अपने लेफ़्ट राइट दोनों O R V M control कर सकते हैं। Headlamps control on off, indicators left right, wiper controls. नीचे डेड पेडल मिलता है as it is a AMT variant car. आपको स्टीयरिंग को अप डाउन करने का ऑप्शन भी मिलता है इस वेरिएंट में।
Black chrome, clean air AC vent जो आपको एयर पोल्यूशन से प्रोटेक्ट करते हैं। कार के अंदर एयर पोल्यूटेड एयर इन अंदर आने नहीं देते। बैक का कुछ ऐसा व्यू आता है। फ़ोन रखने के लिए और बॉटल रखने के लिए स्पेस, एसी वेंट्स मिलते हैं with controlling knobs, phone charging का ऑप्शन, ग्रैबर मिलता है लेफ्ट साइड राइट साइड दोनों, लाइटिंग का ऑप्शन, पीछे partial plate, rear mirror wiper. अब बात करते हैं कार के बूट स्पेस के रिगार्डिंग। बूट स्पेस इस कार की बेस्ट इन क्लास है, जो कि इसको इस सेगमेंट में सबसे ज़्यादा बूट स्पेस देने वाली कार बनाती है। 405 लीटर का बूट स्पेस मिलता है इस कार में। लेफ्ट और राइट में दोनों तरफ हुक मिलता है आपको सामान रखने के लिए। लाइटिंग बूट में नहीं मिलती है। ये कार का पूरा ओवरऑल रिव्यू था। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।